हेलो असलाम लेकम एंड वेलकम टू माई यूटूब फैमली कैसे हैं आप सब होफुली आप सब ठीक होंगे हम भी सारी ठीक हैं अलापक आप सब को ठीक ठाक रखे तो इधर मैंने थोड़े से ब्राण फ्लेक्स डाल दी हैं बेटे बड़े को दूंगी नाशता पहले उसने जाना है स्कूल तो छोटे बेटे ने आज नहीं जाना था क्योंकि उसकी छुटी है और उसने ऑनलाइन क्लास लेनी थी तो इसको मैं दे दूंगी पहले नाशता और साथ मैं इसको दे दूंगी लांच बना के तो आज कल ना कोवर्ड का जो ज्यादा मसला बन गया फिर जि सोया हुआ था तो हस्बन नहीं अब जाना था काम पे तो उनके लिए मैं नाशता बना रही हूं तो साथ मैंने का चले मैं भी थोड़ा बहुत खा लेती हूं सची सुबो अरली उट जाते है तो इतनी बूख भी लगती है सुबो तो जब तक कुछ खाया ना जाय हलका फु तो इन्होंने का था मुझे ना नुटेला लगा दें सिंपल गोट के ऊपर तो यह वाले जो गोट है ना मुझे बड़े पसंद हैं यह लिडल से मैं लेकर आती हूं तो यह सीडिड है और नमकीन से आप दूद के साथ खाए ना बड़ा मज़ा आता है इनका साथ मैंने चा चाहिए और फिर सब को देना होता है नाश्ता भी देना होता है तो कुछ पता नहीं चलता कि किसको क्या दें किसको क्या ना दें बच्चे पहले जाते हैं तो यह बाद में जाते हैं लेकर माओं की जो इतनी दौर लगती है ना समय नहीं आती तो साथ मैं थोड़ी सी ना प तो तोस्त भी घरम कर ली हैं और अंडा, जो एंता ने को एसे सिंपल इनोंने रहा था भना दो, कोई मैंने इस नहीं अचेओं यह उल्ली वाल जो करते हैं, अगर मैं यह ना भी बनाऊना देशी गी तो भू मैं झो बटर लेके आते हैं तो वह पत्सक्तुक्ड मैं उसको ना उसका गी बना लेती हूं तो बच्चों के फिर नाश्टे वगरा के लिए मैं वो यूज करती हूं चाय भी साथ पाक रही है और अंडे मैंने दो डाल दी इसको सिंपल बना दूंगी तो नमा कूपर काली मिर्च डाल लेंगे अगर दिल किया उनका तो तो कुकिंग हाईल जो है ना वो कम से कम ही यूज किया करें क्योंकि ये इस तरह की चीज़ें ठीक भी नहीं हैं ओली वोईल ज्यादा यूज करना चाहिए क्योंकि सेथ के लिए वैसे भी अच्छा होता है तो नाश्ता जो हमारा रेडी हो गया मैं चाहए अब डालूंगी कॉप्स में और जा के हम नाश्ता करेंगे तो अभी मैंने ना इनका लांच भी बनाना था लांच मैंने का चले मैं नाश्टा कर ले थोड़ा हलका फुलका इनके साथ ही फिर उसके बाद मैं ना इनका लांच जो है ना वो रेडी करूंगी तो नाष्टा फिर मैं करने के बाद बाकी जो गर के काम राम राम से करूँगी क्योंकि जब सारे चले जाते है न तो फिर दोड़ी देर दिल करता है कि मैं लेट चाहूं न तो स्कून करके थोड़ा सा फिर उठके मैं काम करती है सुबों जब जल्दी उट जाती है न तो ऐसे मेरे सरकों उनसरच में चकर आना शुरू हो जाते हैं जब यह सारे चले जाते हैं न ऐसे जैसे ठक जाता है बंदा तो सुबो के टाइम में ज्यादा जो है ना जेन जो है ना दड़ाना पड़ता कि क्या करना क्या नहीं करना तो सारा काम कुम मैंने किया है और किचन वगरा क्लीन किया जो भी करना था तो ये दुपहर का टाइम है तो बच्चों के लिए मैं इदर बना रही थी fruit chart तो उसके लिए मैंने दो carrot ले लिए एपल लिए साथ में lettuce लिए और चिकपीस ले लिए साथ उसके अंदर मैंने कीवी सारा कुछ मैंने काट के न डाल दिया तो दो orange लिए इसको मैं डाल के न squeeze कर दूंगी orange में वैसे भी vitamin C ज चाहिए ये तो इसका pulp जो है न वो भी मैं साथ ही डालूंगी उसको waste नहीं करूंगी तो बच्चों को आजकल न दोनों को शौक चड़ा हुआ कि दुपहर के time न हमें steam वो vegetable दे मामा या हमें इस तरह fruit chart बना दिया करें मैंने क्या हुआ आपको तो कहते हम भी अपना weight loss करें मैंने का फिर पहले आप मीठे कम खाया करें न तो मीठा बच्चे जो है न मीठा न स्किप कर सकते तो ये है कि मीठा वैसे भी खाने के बाद कुछ न कुछ क्रेविंग जैसे बंदे को होती कि थोड़ा बहुत थोड़ा भी शक खाएं खाना जरूरा मीठा तो इदर मैं चा जाड़ मसाला ना ज्यादा डाल दी है तो मुझे समझ ही नहीं आई उस वक्त मैंने चेक किया था मुझे थोड़ा कामी लाग रहा था फिर मैंने उनको नीचे से ज्यादा नहीं दी ना एक मैंने लेमन भी बिसके अंदर स्कुईस कर दी है थोड़ी से मैंने ये नकाल ली योगर्ट लेके आई थे लिडल से चैरी वाला बच्चों को बिल्कुल भी इसका फ्लेवर नहीं अच्छा लगा लेकर मुझे बहुत अच्छा लगा था मैंने का चले मैं चाट में डालके ना तो खाती हूं सच में यकीन करें आप इतना मज़ा आया था ना इसका तो बस काफी ठंडा मौसम हो गया दो दिन से ज्यादा बारश जो हो रही है सारा दिन तो इस तरह का वैदर जब होता है ना तो मुझे दो दो दिन पहले इतनी सच में गर्मी हीटर चलते रहते हैं गर्मी सारा दिन तो मैं बिल्कुल तीन नमबर पे चला हदू या चार पे पांच पे तो यह है कि घर जो हीट अप रहता है तो सकून से बंदा फिरता है जब बाहर निकलती है ना इतनी सर्दी में कल बाहर गई हूं और इतनी ठंड लग रही थी ना बाहर जा के तो यूहीं हम अंदर आते हैं तो इतनी वो बिल्कुल गर्म गर्म सा लगता है तो सकून मिल अब यह शाम का टायम था tubi को ना कश बगोदी है , उसको मैं ना थोड़ा सा नमक डालके पहले फुल उबालके गला ली है , इसको कॉरिघ को जोठी मैं झाबी जोटे मिनी चॉपर में टो उसको मैं ना नोज़ाङ का और तो पॉछर ना मैं ना पज़ान उसको पिस। कोई भी यूज नहीं करूंगे इस तरह तो थोड़ी सी मेटमेटो पेस डालूंगी मसाला इसका अची तरह से बून के तो लोबियों को तो मैंने पहले वैसे फुल कुक्की है तो वो डाल के उसकी बनाई करूंगी और उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के ना तो उसको बस उसकी ग्रेवी सी बना लूँगी तो ये बड़ा मज़े का बनता है और फिर चावलों के साथ भी आप इसको खा सकते हैं क्योंकatal चावल तो हम जो है नसकी नहीं कर सकते हैं चावल बेशक वो डॉक्टर मना करें कोई भी मना करें वो हमने खाने ही खाने है तो गरत जो है ना वो कहते रहते हैं गर वाले के ना खाएं आपको डॉक्टर ने मना किया लेकन सच में चावलों के बगार तो राई नहीं नहीं जाता तो डेली भी एक चीज़ बंदा पास्ता खा लें रोटी खा लें कुछ भी खा लें लेकन चावल जो ना उनका तो अपना ही टेस्ट आ वो खाने ही पड़ती है तो इदर सालन जो डन हो गया उसके अंदर मैं थोड़ा समसाला डाल दिया साथ मैंने धनिया डाल के तो सालन को एक साइट पे रख दिया तो आटा भी अभी मेरा गूंदने वाला था क्योंकि आटा भी खतम हो गया था मैंने का चले मैं आटा भी गूंद लेती हूं साथ ही दूद भी गरम हो गया था बलाई देखें इसके उपर अच्छी तरह से आ गए हलकी आँच पर मैंने इसको न रख दिया था कि जब ये दूद पकता है ना तो पक के इतना वो सुर्ख सा हो जाता है तो पीने का सच में इतना मज़ा आता है ना तो आता भी मैं इधर गूंद रही हूं साथ थोड़ा सा मैंने जादे गूंद लिया था मैंने का चलें कल तक जो न वो चल जाएगा तो आते को मैंने गूंद के राख दिया अब मैं रोटी बना लूँगी जल्दी जल्दी से तो सारों ने माशाला से खाना खा लिया अब मैंने अपनी सालन डाला है प्लेट में थोड़ा सा तो और साथ रोटी रखी हैं मैं खाना कहूंगी तो मुझे और मेरी फैमली को दें अजाज़त अला आफिस